हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। मैं KUMAR HERO सर आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूं जिसका नाम है प्रायिकता यानी probability. class 10th में आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं प्रायिकता के बारे में। जानेंगे कि प्रायिकताओं का जो भी इंपॉर्टेंट फार्मूलाज है उन सारे फार्मूलाओं के बारे में हम एक एक करके डिस्कस करेंगे और प्रायिकता एकदम बेसिक से स्टार्ट करेंगे, जिससे कि आपको, आ, प्रायिकता के बारे में अगर आप थोड़ा सा न भी जानते हैं फिर भी आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि हम एकदम स्टार्टिंग से स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं प्रायिकता। प्रायिकता में सबसे पहले आप लोगों को समझना होगा एस। एस को क्या बोलते हैं? प्रतिदर्श समष्टि। प्रतिदर्श समष्टि का मतलब क्या होता है, जैसे हम कोई एक्सपेरिमेंट करते हैं, कोई परीक्षण करेंगे तो उसमें जो भी आपका परिणाम हो सकता है, जो भी हो सकता है, उस सब परिणाम को हम लोग क्या बोलते हैं? प्रतिदर्श समष्टि बोलते हैं। जैसे एक सिक्का को उछालिएगा तो उसमें क्या-क्या हो सकता है, हेड हो सकता है, ना तो टेल हो सकता है, तो उस सबको हम क्या बोलते हैं? प्रतिदर्श समष्टि बोलते हैं। और घटना, ई मतलब घटना, ई से हम किसको डिनोट करेंगे? घटना को डिनोट करेंगे। ठीक है, जैसे जो चीज़ आपको चाहिए उसको हम घटना में मानेंगे। अब इसमें एक और चीज़ समझना, इसमें याद रखिएगा एन एस। एन एस क्या होता है, तो याद रखिएगा एस में अवयवों की संख्या, एस में अवयवों की संख्या, एस में अवयवों की संख्या कहने का मतलब एस में कई गो अवयव है, एक गो, दो गो, तीन गो, चार गो, इस तरह से काउंट करके हम, अ, लिख देंगे तो वही आपका एन एस होगा। उसी तरह से अगर हम एन ई की बात करें तो ई में अवयवों की संख्या काउंट करेंगे, ई में अवयवों की संख्या, ठीक है, ई में अवयवों की संख्या। जैसे अगर हम मान लीजिए हमारे पास जो घटना है, जो हम चाहिए, हमें जो चीज़, अ, चाहिए उसमें हम काउंट करके देखेंगे कि कै गो नंबर्स है, तो उसको हम लिखेंगे तो उसको बोलेंगे नंबर ऑफ ई। और याद रखिए घटना ई की प्रायिकता, तब घटना ई की प्रायिकता, घटना ई की प्रायिकता यानी घटना ई की प्रायिकता का फॉर्मूला क्या होगा, जिसको हम शॉर्ट में पी लिखते हैं। शॉर्ट में क्या लिखते हैं, पी से डिनोट करते हैं इसको। और पी बराबर होता है नंबर ऑफ ई बटा नंबर ऑफ एस। ये आपका इंपॉर्टेंट फार्मूला है, बस एक ही इसमें फार्मूला आपको याद रखने हैं जो प्रायिकता का है, जिस, जिसको हम बोलते हैं अनुकूल, अनुकूल यानी कि नंबर ऑफ ई कहने का मतलब जो आपको चाहिए, अनुकूल, अ, परिणामों की संख्या, और इसको ये होता है कुल परिणामों की संख्या। आप चाहे तो लिख भी सकते हैं अनुकूल परिणामों की संख्या, परिणामों की संख्या, और बटा में लिखिएगा कुल परिणामों की संख्या, कुल परिणामों की संख्या, ठीक है। यानी कि जो भी आप हो सकता है उसको नीचा लिखेंगे और जो आपको चाहिए उसको ऊपर लिखेंगे। यहाँ तक तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि एस क्या है। एस प्रतिदर्श समष्टि है, ई को हम क्या बोलते हैं, घटना बोलते हैं। एन एस का मतलब होता है कि एस में अवयवों की संख्या कै गो है, एन ई का मतलब ई में अवयवों की संख्या कै गो है। घटना ई की प्रायिकता को हम पी से डिनोट करेंगे, मतलब पी से सूचित करेंगे, और पी का फार्मूला होगा एन ई बटा एन एस। और जहाँ पर आप याद ऐसे याद रख सकते हैं कि अनुकूल परिणामों की संख्या बटा कुल परिणामों की संख्या, ठीक है। प्रायिकता तो समझ में आ गया। अब बात रहा कि प्रायिकता का मान कहाँ से कहाँ तक होता है, इसमें आप लोग कुछ नोट्स याद रखने हैं। पहला चीज़ आप याद रखेंगे कि प्रायिकता का जो वैल्यू होता है वह कहाँ से कहाँ तक होता है, तो जीरो से लेके वन तक होता है, ठीक है। यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि प्रायिकता का सबसे बड़ा मान कौन होगा तो एक होगा, और सबसे छोटा मान कौन होगा तो जीरो होगा, ठीक है। प्रायिकता का सबसे बड़ा मान कौन होता है, एक होता है, और सबसे छोटा मान जीरो होता है। दूसरा चीज़ आपको इसमें समझना है कि प्राय एक फॉर्मूला आप एक और आपको याद रखना है, प्रायिकता हाँ प्लस प्रायिकता नौ, ठीक है। प्रायिकता हाँ प्लस प्रायिकता ना, देखिए पी ई, पी का मतलब हाँ और प्लस पी ई डैश का मतलब होता है नौ, तो हाँ प्लस हाँ प्लस प्रायिकता नौ का कितना होगा, बराबर एक होगा। इससे आप एक फॉर्मूला निकाल सकते हैं, पी ई डैश बराबर आप क्या निकाल सकते हैं, प्लस में पी इधर आकर तो माइनस में, तो वन माइनस पी ई भी लिख सकते हैं। एक फॉर्मूला आपको यह भी याद रखना है, कब, जब हाँ के प्रायिकता आपको पता हो तो नौ का प्रायिकता आप आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। इस सब पर हम एक एक क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे तो जिससे कि आपको फार्मूला आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और उसके बाद आप याद रखें, इसमें कुछ नोट्स याद रखें। निश्चित घटना की प्रायिकता, ये बहुतों बार पूछा गया सवाल है। निश्चित घटना की प्रायिकता, घटना की प्रायिकता, ये सवाल जो है बहुतों बार पूछा गया है कि निश्चित घटना की प्रायिकता क्या होता है, एक नंबर में। एक और सवाल पूछा जाता है, अनिश्चित घटना की प्रायिकता क्या होगा, अनिश्चित घटना की प्रायिकता क्या होगा। तो ये दोनों सवाल जो है ना बहुतों बार पूछा गया है, इसीलिए आप इस दोनों सवाल को अच्छा से समझेंगे कि इसका मान क्या होगा। निश्चित अगर कहा जाए तो उसका प्रायिकता एक होगा और अनिश्चित है उसका प्रायिकता जीरो होगा। वो ऐसा क्यों होता है, क्योंकि सोचिए निश्चित है मतलब कि जो हो सकता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रायिकता का जो वैल्यू होता है ना वो एक होता है और सबसे छोटा से छोटा वैल्यू कितना होता है, जीरो होता है। इसलिए आप याद रखें निश्चित घटना की प्रायिकता एक होगा और अनिश्चित घटना की प्रायिकता जीरो होगा। तो यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो अब हम लोग थोड़ा सा यह समझते हैं कि हमें जो प्राय यह समझते हैं कि इसमें हमें किस किस टाइप का प्रश्न पूछा जाएगा और उससे रिलेटेड हमें पहले क्या-क्या जानकारी होना चाहिए। जैसे सिक्का के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए, पासा के बारे में पता होना चाहिए, ताश की गड्डी के बारे में पता होना चाहिए। तो देखिए सिक्का में जो है ना, सिक्का को अगर आप उछालते हैं तो उसमें दो ही चीज़ आता है, या तो हेड आता है या तो टेल आता है। जैसे इसको हम सैंपल स्पेस एस से लिखेंगे और इसको आप शॉर्ट में ऐसे लिख सकते हैं एच और टी। अगर एक सिक्का को अगर आप उछालते हैं तो उसमें दो चीज़ आ सकता है, या तो एच आएगा या तो टी आएगा, या इसको आप ऐसे भी बोल सकते हैं ठीक है, ऐसे भी बोल सकते हैं चित या पट, चित या क्या बोल सकते हैं, पट, दो ही चीज़ आएगा ना, चित आएगा या ना तो पट आएगा। तो अगर हम इसमें नंबर ऑफ एस की बात करें, नंबर ऑफ एस की बात करें तो कै गो हो सकता है, टोटल ज़्यादा से ज़्यादा कै गो होगा, दो ही हो सकता है, ठीक है। और रही बात अब पासा के बारे में, तो पासा क्या होता है, पासा जिसको आप लीडो छक्का बोलते हैं, लीडो छक्का आप गाँव घर में बहुत ज़्यादा खेलते होंगे। तो लीडो छक्का में पासा जो है, पासा में आप पासा कैसा होता है थोड़ा सा देख लीजिए। पासा कुछ इस तरह से आपका रहता है, जिसमें कि इस तरह से नंबर आपको रहते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पर, ठीक है, इस तरह से। तो ये आपका पासा आता है। इसमें आपको पता होगा कि क्या एक से स्टार्ट रहता है, एक दो तीन चार पाँच और छः तक लिखा हुआ रहता है। अगर हम इसको नंबर ऑफ एस की बात करें, काउंट करेंगे तो इसमें कै गो एलिमेंट है, छः गो, एक दो तीन चार पाँच छः, तो टोटल छः गो है, तो इस नंबर ऑफ एस बराबर छः लिखेंगे। अब सबसे ज़्यादा जो आपको समझने वाली बात वह है, वह है ताश की गड्डी। ताश की गड्डी के बारे में आप लोगों को अच्छा से समझना होगा। पहले आप पता कर लीजिए कि ताश की गड्डी आप जानते हैं, गांव घर में आप देखे होंगे, हाँ, बूढ़े लोगों को खेलते हुए, है ना। तो देखिए ताश की गड्डी में बावन गो टोटल पत्ता होता है, जिसमें कि आप दो कैटेगरी में बांटेंगे। पहले क्या कैटेगरी में बांटेंगे, दो कैटेगरी में। पहला जो होता है वह छब्बीस गो होता है और इधर होता है फिर छब्बीस गो, ठीक है। छब्बीस छब्बीस बांट दिए, छब्बीस को क्या होता है तो याद रखिएगा लाल पत्ता, लाल पत्ता, छब्बीस को लाल पत्ता होता है और छब्बीस को क्या होता है, काला पत्ता होता है, काला पत्ता, ठीक। छब्बीस को लाल पत्ता और छब्बीस को काला पत्ता। इसमें भी आपका दो कैटेगरी बढ़ता है, इसमें भी क्या गो आता है, दो गो। अब इसमें भी आप दो गो बांटिएगा इस तरह से, तो इसमें भी आपका तेरह गो आता है और तेरह गो इसमें भी, तेरह गो इसमें भी और तेरह गो इसमें भी, ठीक। ये छब्बीस गो में दो भाग बढ़ता है और कैसा कैसा भाग होता है ध्यान दीजिएगा। ये जो होता है ना, इसको बोलते हैं, याद रखिए इसका पहले लाल पान, लाल पान, देहाती भाषा में लाल पान, और इसको बोलते हैं ठिकरी, ठिकरी, क्या बोलते हैं, ठिकरी। लाल जो पत्ता होगा उसमें दो जो टाइप बटेगा ना, पहला जो होगा लाल पान होगा और दूसरा क्या होगा, ठिकरी होगा। तो देखिए लाल पान कैसा होता है ध्यान से समझिएगा, कुछ इस तरह से दिल के आकार का रहता है, ठीक है। और ठिकरी कैसा होता है, ईंटा के आकार का, इस तरह से। और यहाँ जो ये जो आपका काला पत्ता है, काला पत्ता में भी दो टाइप का बढ़ता है, एक ते, तेरह तेरह को जो होगा इसमें आएगा आपका काला पान, काला पान, और उसके बाद ये काला पान कैसा होता है थोड़ा सा समझ लीजिए, आपके दिल के आकार का होगा कुछ इस तरह से, ठीक है। और इसमें होगा चिड़िया, चिड़िया आप लोग देखे ही होंगे, इस तरह से चिड़िया रहता है, ठीक है। थोड़ा सा चिड़िया का फिगर अच्छा से देख लीजिएगा, चार गो या पाँच गो इसमें रहता है। तो चिड़िया इस तरह से आप देख सकते हैं फिगर में। तो याद रखिएगा इसमें आप लोगों को एक खास बात कि इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लाल पान बोलते हैं, ठिकरी। ठिकरी को एक याद रखिएगा ईंट भी बोलते हैं, ठिकरी को क्या बोलते हैं, ईंट भी बोलते हैं। काला पान को याद रखिएगा एक हुक्म के नाम से भी जानते हैं, किताबी भाषा है, और इसको बोलते हैं चिड़िया, इसको क्या बोलते हैं? चिड़िया, चिड़िया या चीरी भी बोलते हैं इसको, ठीक है। आप याद रख लीजिएगा कि किताबी भाषा में चिड़िया भी बोलते हैं या चीरी भी इसको बोलते हैं, और इसको काला पान को हुक्म बोलते हैं, और ठीकरी को तो आप ईंट बोल सकते हैं, लाल पान तो लाल पान ही रहेगा, ठीक है। अब रही बात की इसमें आप लोगों को यह समझना है, यहाँ तक तो आप लोग समझ पा रहे होंगे। अब इसमें एक्का की बात करते हैं, क्या क्या कौन कौन सा पत्ता होता है पहले जान लीजिए। एक्का होता है और दो तीन चार पाँच इस तरह से डॉट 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 लास्ट दस होगा। और प्रत्येक जो पत्ता होता है ना वो चार चार गो पत्ता होता है। सब पत्ता में क्या क्या होता है, चार चार गो पत्ता होता है। उसके बाद तीन गो एक्स्ट्रा चीज़ आता है, जे के और क्यू, यह भी जो है ना वो चार चार गो पत्ता होता है। और इसको इस ये जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है जे के क्यू, इसको हम लोग तस्वीर वाला पत्ता बोलते हैं। तो तस्वीर वाला पत्ता अगर आप लोगों से पूछता है कि कितना टोटल पत्ता होता है तो आप याद रखेंगे कि टोटल जो है वह बारह गो होता है, क्योंकि इसमें भी इसमें चार गो, इसमें चार गो और इसमें चार गो, तो चार तीय कितना बारह गो। तो तस्वीर वाला पत्ता अगर आप लोगों से पूछा जाता है तो बारह गो होता है। और याद रखिएगा इसमें भी एगो एक का होता है, इसमें भी एगो एक का होता है, इसमें भी एगो एक का होता है और इसमें भी एगो होता है। ये जो चार गो जो पत्ता होता है सब चार चार गो पत्ता होता है। वो चारों पत्ता किस किस में मिलता है, इसमें एगो इसमें मिलेगा, एगो इसमें मिलेगा, एगो इसमें मिलेगा और एगो इसमें मिलेगा। सबको जोड़ देंगे तो चार गो पत्ता हो जाएगा। अगर हम आप लोग अगर मान लीजिए दो की बात करें तो दो भी एगो इसमें मिलेगा, दो, दो भी इसमें मिलेगा, एगो दो भी इसमें मिलेगा और दो भी एगो इसमें मिलेगा। उसी तरह से जे के क्यू जो है सब पत्ता जो है एक ही गो इस सब में से मिलेगा, ठीक है। अगर हम आप लोगों से पूछे कि लाल पान का इक्का, तो देखिए लाल पान यहाँ पर आते हैं तो लाल पान का इक्का एक ही गो ना होगा, क्योंकि एक होता है इक्का इसमें है, एगो एक इसमें है, एगो इसमें है। अगर हम कहें ठीकरी का इक्का, तो यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब हम लोग चलते हैं तो कुछ क्वेश्चन देखते हैं जिससे कि आपको आसानी से आ, समझ में आ जाए। चलिए तो कुछ उदाहरण देखते हैं जिससे कि आपको आसानी से फार्मूला भी समझ में आ जाएगा और क्वेश्चन को कैसे बनाते हैं यह भी समझ में आ जाएगा और किस तरह के प्रश्न आप लोगों से पूछे जाते हैं। जैसे देखिए, एक सिक्का को उछालने पर चित्त या एच आने की प्रायिकता क्या होगा। तो अभी हमने आपको बताया कि एक सिक्का की बात करेंगे तो सिक्का में दो ही चीज़ होता है, या तो एच आता है या तो टी आता है, है ना। तो अगर हम इसको काउंट करें मतलब गिने तो कै गो है इसमें, कै गो अवयव है, दो गो, एगो एच है एगो टी है, तो इसको हम नंबर ऑफ एस बराबर टू लिख सकते हैं, ठीक है। अब हमसे वो क्या पूछ रहा है, जो पूछ रहा है ना उसको ई मानिएगा, जो पूछ रहा है उसको क्या मानेंगे, ई मानेंगे। तो हमसे वो क्या पूछ रहा है, चित आने की प्रायिकता। तो ई बराबर में आपको चित, चित कहने का मतलब एच आना चाहिए, तो ई बराबर में एच। अगर हम इसको एच में अब गौर से देखिए, एच तो इसमें एक के गो है, तो अगर हम नंबर ऑफ ई की बात करें, एन ई की बात करें, तो इसमें कै गो एलिमेंट है, कै गो अवयव है, एक गो अवयव है, तो एन ई बराबर एक लिखेंगे। और तब आप लास्ट में फॉर्मूला यूज कर दीजिएगा पर प्रायिकता का। अभी आपको बताया गया था पी बराबर क्या बताया गया था, एन ई और बट्टा में एन एस, ठीक है। एन ई बट्टा कितना होता है, एन एस, और एन ई का मान जो भी हो वो रख दीजिए, एक है, और एन एस का मान कितना है, दो है, बस दो, एक बट्टा दो, और यही आपका आंसर हो गया। तो सिंपल सा आप बना सकते हैं, बस आपको एस निकालना है और ई निकालना है और दोनों में नंबर कितना कितना है, संख्या कितना कितना है लिख के और फार्मूला लगा दीजिए, आसानी से निकल जाएगा। और एक और सवाल देखते हैं, दूसरा सवाल देखिएगा, एक पासा को उछालने पर सम संख्या आने की प्रायिकता क्या है। तो आप बताइए, पासा अभी हम आपको बताया कि पासा एक लीडो छक्का वाला को बोलते हैं, है ना, लीडो के छक्का को। तो इसमें क्या कै गो नंबर रहता है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः गो रहता है। इसका मतलब नंबर ऑफ एस अगर हम लिखे, एन एस लिखे तो कै गो आएगा, छः गो आएगा, क्योंकि इसको आप काउंट कीजिएगा तो छः गो, ये छः नहीं लिखे हैं बल्कि इसको गिन के छः लिखे हैं, ठीक ना। अब हमसे वो क्या पूछ रहा है, सम संख्या। देखिए हमसे वो क्या पूछ रहा है, सम संख्या आने की प्रायिकता। तो आप बताइए सम संख्या इसमें कौन कौन है, दो है, चार है, छः है, तो लिख दीजिए दो चार छः। जो पूछा जाएगा ना उसको हम इवेंट मानते हैं, क्या मानते हैं, इवेंट मानते हैं, ई। और इसमें आप बताइए कि नंबर ऑफ ई कै गो है, नंबर ऑफ ई कहने का मतलब एन ई, एन ई कहने का मतलब इसमें कै गो अवयव है, एक गो दो गो तीन गो, तो आप लिखिएगा एन ई बराबर तीन। और बस लास्ट में आप प्रायिकता लगा दीजिए फार्मूला पी बराबर एन ई और बट्टा में एन एस। अब अब बताइए एन ई का मान यहाँ पर थ्री है तो थ्री लिखिए, और एन एस का मान कितना है, एन एस का मान देख लीजिए छः है तो छः लिखिए। इसको आप चाहे तो काट सकते हैं, तो काटिएगा तो एक बट्टा दो और यही आपका आंसर हो जाएगा। आसानी से निकाल सकते हैं पासा वाला भी। अब आप देखिए एक थैला, थैला से रिलेटेड आपसे एक प्रश्न पूछा जाता है। एक थैला में पांच लाल एवं पांच काली गेंद है, एक लाल गेंद निकालने की क्या प्रायिकता है। तो लाल गेंद निकालने की प्रायिकता आपसे पूछ रहा है, तो पहले आप बताइए इसमें टोटल गेंद, जैसे मान लीजिए एक थैला है, ठीक है, इस थैला में दो तरह की गेंद है, एक लाल है और एक क्या है, काला है। तो कुल गेंद याद रखिएगा, एन एस को हम कुल गेंद बोलते हैं, तो कुल मतलब कुल परिणाम बोलते हैं। तो कुल परिणाम पाँच प्लस पाँच, तो पाँच प्लस पाँच कितना होगा, दस होगा। अब लाल गेंद, तो याद रखिए जो पूछा जाता है ना उसको ई मानते हैं, ई घटना। तो लाल गेंद आपको क्या पूछा जा रहा है, ध्यान से देखिएगा, एक गेंद लाल गेंद निकालना है, तो लाल गेंद कै गो है, पाँच गो, तो एन ई बराबर पाँच लिखिएगा। और लास्ट में आप बस फार्मूला का यूज कर दीजिएगा, एन ई बराबर पी बराबर कितना, एन ई बटा एन एस, ठीक है। और एन ई का मान कितना है, पाँच है, और एन एस का मान दस, इसको काट सकते हैं, एक बटा दो आंसर आएगा इसको, है ना, एक बार में इस तरह से पाँच दूना दस, तो ये आपका आंसर हो गया। तो इस तरह से थैला वाला प्रश्न भी आप बना सकते हैं। और अगला चलते हैं, अब थोड़ा सा ताश के बारे में देख लेते हैं, ताश पर कैसा प्रश्न पूछा जाता है, ध्यान से देखिएगा। एक ताश की गड्डी में से एक पत्ता निकाला जाता है। ताश अभी आपको बताया गया ताश में कितना कितना कौन कौन सा पत्ता होता है, उसके काला पत्ता होने की क्या प्रायिकता है। तो अभी आपसे पूछ क्या रहा है, काला पत्ता। तो पहले अभी आपको बताया गया कि नंबर ऑफ एस टोटल कुल पत्ता कै गो होता है, बावन गो, तो एन एस बराबर आप बावन लिखेंगे। और आपसे वो पूछ क्या रहा है, याद रखिए काला पत्ता, क्या पूछ रहा है, काला पत्ता। तो अभी हम आपको बताए थे, ध्यान दीजिएगा, इधर देख लीजिए एक बार, बावन गो में लाल पत्ता छब्बीस गो होता है, काला पत्ता कै गो होता है, छब्बीस गो। तो यहाँ पर हम एन ई का मान कितना लिखेंगे, छब्बीस लिखेंगे। छब्बीस क्यों लिखेंगे, क्योंकि हमसे काला पत्ता पूछ रहा है तो छब्बीस। अब इसीलिए प्रायिकता का फार्मूला लगा दीजिए, एन ई बराबर कितना लिखेगा, एन पी बराबर कितना लिखेगा, एन ई बटा एन एस, और एन ई के मान लिख दीजिए छब्बीस और बटा में एन एस का मान बावन, इसको काट दीजिए तो कितना बार में कटेगा, एक बटा दो, यानी आंसर आया एक बटा दो। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन बना सकते थे। एक और ताश वाला ले लेते हैं जिससे कि आपको आसानी से समझ में आ जाए। देखिए, एक ताश की गड्डी में से एक पत्ता निकाला जाता है, उसके काला पान का इक्का होने की प्रायिकता क्या है। देखिए काला पान का इक्का, इस बार थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा। तो ताश तो आप ये समझ में आ गया होगा कि एन एस का मान बावन ही होगा, लेकिन यहाँ पर क्या पूछ रहा है, इवेंट ई जो है ना वो है आपका काला पान, काला पान का इक्का। यहाँ पर बच्चा फंस जाता है। ठीक है, काला पान, पहले तो आपको काला पान देखना है, तो देखिए काला पान आप देख लीजिए, काला पान यहाँ है, काला पान में यह है, काला पान तेरह गो होता है, लेकिन इसमें भी आपको कथी चाहिए, इक्का चाहिए। काला पान देखिए गौर से पढ़िए, काला पान का इक्का, तो काला पान है इसमें इक्का कै गो होता है, एक होता है ना, तो इसीलिए हम क्या लिखेंगे, अगर हम इसको काउंट करेंगे मतलब गिनेंगे तो नंबर ऑफ ई बराबर कै गो लिखेंगे, एक लिखेंगे, क्योंकि काला पान का इक्का इक्के गो होता है, इक्का जो है चार गो होता है टोटल, लेकिन काला पान में अगर मिलाइएगा तो इक्के गो इक्का मिलेगा। और तब आप पास अंतिम में फार्मूला लगा दीजिए, पी बराबर एन ई बटा एन एस और बराबर हो जाएगा एक, और बटा में टोटल कितना है बावन है, तो एक बटा बावन, यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो अंत में हम आप लोगों से एक प्रश्न पूछते हैं, इसका आंसर जो है आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। सवाल आप लोगों से यह है कि एक ताश की गड्डी में से एक लाल पान का पत्ता होने की क्या प्रायिकता है। जैसे एक ताश की गड्डी है जिसमें हम एक पत्ता चुनेंगे, उसका क्या है, लाल पान होना चाहिए। अब लाल पान होने की प्रायिकता क्या है, इसका आंसर जो है आप लोगों को कमेंट करके बताना है। कमेंट जरूर कीजिएगा ताकि हमें भी पता चल सके कि हम जो समझाएं हैं वो आप लोगों को समझ में आया है। और अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो वीडियो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपको आसानी से मेरा न्यू न्यू वीडियो मिलते रहे। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.